हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 02 का दिसंबर 2022 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने जा रहे हैं। दोस्तों अगर हम अपने बुक के बारे में बात करें तो MHI 02 के अंदर में हम बात करते हैं मॉडर्न वर्ल्ड के बारे में, आधुनिक विश्व के बारे में, किस प्रकार से समय के साथ में मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर में परिस्थितियों के अंदर में चेंजेस आए उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ते हैं। आज के अगर हम अपने क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करें तो इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए हमें तीन घंटे का टाइम मिलता है। टोटल सौ नंबर का पेपर होता है, फाइव क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने हैं, दस क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हर आपको क्वेश्चन पेपर का आंसर सॉल्व करते समय याद रखना है, जो भी आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करो उस समय आपके माइंड में ये चीज़ें चलनी चाहिए। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ इस पूरे क्वेश्चन पेपर का ये रहता है कि आपके पास एक वर्ड लिमिट है हर एक आंसर के लिए 500 वर्ड का, और आपको इसको मेंटेन करना है। अगर आपके 500 वर्ड से ज़्यादा का आंसर होता है तो भी आपके नंबर कटेंगे, उससे कम का होता है तो भी आपको नंबर कटेंगे। तो आपको इस वर्ड लिमिट को मेंटेन करके चलना है। और जो भी आप स्टडी भी कर रहे हो अपने क्वेश्चन पेपर के लिए, तैयारी कर रहे हो पेपर के लिए, तो उस समय भी आपके माइंड में ध्यान होना चाहिए कि आप कितना स्टडी करो जिससे आप पाँच सौ वर्ड में उस आंसर को लिख कर आ पाओ। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। चलिए आज का हम अपना क्वेश्चन पेपर स्टार्ट करते हैं। लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर है, दिसंबर 2022 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर है। लास्ट ईयर से काफ़ी बार क्या होता है कि क्वेश्चन से एक दो सिमिलर मिल जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, समझते हैं कि लास्ट ईयर किस तरह के क्वेश्चन आए थे और किस तरह से हम उसको सॉल्व कर सकते हैं, क्या आंसर लिख सकते हैं। सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन आता है दोस्तों, यहाँ पे आता है ज्ञानोदय से। ज्ञानोदय ने यूरोप में सामाजिक राजनीतिक व्यवस्था को कैसे प्रभावित किया? सबसे पहले आप देखो ज्ञानोदय होता क्या है। जहां पे ज्ञान की प्राप्ति हो लोगों को, जहां पे ज्ञान का समझ हो लोगों को कि किस प्रकार से क्या चीज़ें चल रही हैं। ठीक है, आप बहुत समय से मान लो मूर्ख की तरह कार्य कर रहे थे, अचानक से आपको पता चला कि नहीं ऐसे नहीं ऐसे करना था। ठीक है, सबसे बड़ा एग्जाम्पल यहाँ पे लेकर चलो, शायद आप उसको रिलेट भी कर पाओ। गौतम बुद्ध का हम मान के चलते हैं। गौतम बुद्ध ने अपनी ज़िंदगी जो थी मतलब ऑलमोस्ट बीस बाईस साल अपने पूरे परिवार के साथ में रहे। ठीक है, एक तरह मतलब मूर्ख की तरह जिया उन्होंने, क्योंकि उनका यही मानना था कि उन्होंने अपने परिवार के साथ रहे, पर जब वो बाहर निकले घर से, जब उन्होंने मोह माया सबको त्याग करके बाहर निकले, ठीक है, बोधि वृक्ष के नीचे में जब उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई, ठीक है, तब वहाँ से उनकी रियल लाइफ में चेंजेस शुरू होते हैं। वहाँ से तब उन्हें सद्बुद्धि की प्राप्ति होती कि हाँ ये चीज़ ऐसे नहीं ऐसे थी। तो मतलब क्या, उसको वहाँ से हम ज्ञानोदय कह सकते हैं कि वहाँ से उनका ज्ञान का उदय हुआ, ये मान के चल सकते हैं। उनको वहाँ से ज्ञान की प्राप्ति हुई, ये हम मानकर चल सकते हैं। ज्ञान उदय यहाँ पे लिखा हुआ है, पर अगर यहाँ पर प्रबोधन लिखा आ जाए तो भी उसका मतलब सेम है। अगर यहाँ पर आपका विवेक का युग लिखा आ जाए तो भी आपका मतलब सेम ही है। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखना कि यहाँ पे अगर ज्ञानोदय की जगह प्रबोधन का युग दे दिया, लिख के दे दिया जाए तो भी उसका मतलब सेम ही बनेगा, आंसर सेम ही रहेगा। ठीक है, विवेक का युग, विवेक मतलब क्या होता है, नॉलेज, दिमाग जो होता है ना, दिमाग, क्या आपका दिमाग आ गया, वही चीज़ विवेक का युग कहलाता है। ठीक है, अब देखो यहाँ पे हम किस कंडीशन में बात करते हैं। ज्ञानोदय का तो मतलब समझ गया आ गया, अर्थ समझ में आ गया, पर हम किस कंडीशन के लिए बात करें, किस चीज़ के लिए बात करें, ज्ञानोदय कहाँ पर आया। तो देखो जब यूरोप के अंदर में एक ऐसी स्थिति बन चुकी थी जहाँ पे धर्म का बहुत ज़्यादा बोलबाला था, अंधविश्वास का बहुत ज़्यादा बोलबाला था। ठीक है, वहाँ पे चर्च जो व्यवस्था थी, चाहे ईसाई चर्च व्यवस्था जो थी, वो उसका बहुत ज़्यादा बोलबाला था। आधा जो अंधविश्वास था, बहुत बड़े स्तर पर फैल चुका था, जिसके बाद लोगों के अंदर में ज्ञानोदय की स्थिति उत्पन्न होती है। वहाँ पे लोग जानते, जागृत होते कि क्या है, जो तकनीक है उसके बारे में जानने की शुरुआत करते हैं, ठीक है। जो बीमारी से जूझने के लिए कई बार क्या होता था, हम जाते थे झाड़ा लगवा लो, फूक लगवा लो, ये करते थे। पर जब ज्ञानोदय की प्राप्ति होती है तो वहाँ पे लोग ये समझना शुरू करते हैं कि ज्ञानोदय में तकनीक का क्या रोल है, ठीक है, आविष्कार का क्या रोल है, आधुनिकता का क्या रोल है, उसके बारे में वो समझते हैं, नई नई तकनीकों को अपनाना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये पूरा ज्ञानोदय का काल यूरोप से रिलेटेड रहता है, जहाँ पे हम सामाजिक और राजनीतिक व्यवस्थाओं के बारे में बताते हैं। सामाजिक व्यवस्था के अंदर परिवर्तन क्या आता है, तो मतलब राजनीतिक तौर पर, वैज्ञानिक तौर पर हम नए नए चीज़ों को अपनाना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप जब ज्ञानोदय की बात करते हो तो यहाँ पे हम प्रगति की धारणा की बात करते हैं कि किस प्रकार से डेवलपमेंट हुआ, किस प्रकार से विकास की ओर ज्ञानोदय के पूर्व, ज्ञानोदय के बाद में यूरोप बढ़ा, इसके बारे में हम बात करते हैं। साथ साथ में हम बात करते हैं विज्ञान और धर्म के बारे में कि किस प्रकार से विज्ञान और धर्म का जो कॉम्बिनेशन था वो किस प्रकार से चलता है यूरोप के अंदर में। मनुष्य और समाज के बारे में, मनुष्य और समाज का क्या रोल रहता है ज्ञानोदय के बाद, ज्ञानोदय के बाद यूरोप के अंदर में, इसके बारे में हम स्टडी करते हैं। तो इन सभी चीज़ों को आप डिफाइन करके लिखोगे, और जब भी आप ज्ञानोदय के बारे में लिखोगे तो नॉर्मली सबसे पहले आप ज्ञानोदय को डिफाइन करो, उसके बाद जो मैंने तीन चीज़ें बताई, प्रगति की धारणा, ठीक है, विज्ञान और धर्म, मनुष्य और समाज, ठीक है, इन तीनों चीज़ों के बारे में अलग अलग तरीके से दिखाओगे कि क्या क्या कहाँ पर कैसे ज्ञानोदय में बन रहा है, ठीक है, समझ में आता है। अगर हम ज्ञानोदय की बात करते हैं, सिंपल सा क्या होता है कि जो चर्च की जो मनमानी व्यवस्था थी ना, चर्च जो अपने तरीके से रेगुलेट कर रहा था पूरे समाज, जो प्रशासन व्यवस्था को अपने हिसाब से चला रहा था, उसके खिलाफ एक तरह से खड़ा होना, उसके खिलाफ एक आवाज़ देना, ठीक है, ज्ञानोदय कहलाया, ठीक है। चर्च व्यवस्था को एक तरह से चुनौती दे रहा था, खुली चुनौती दे रहा था, क्योंकि चर्च व्यवस्था थी पूरी तरह से मतलब टूट चुकी थी, उसके अंदर में करप्शन बहुत ज़्यादा फैल चुका था, अंधविश्वास लोगों के अंदर में बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था, मतलब धर्म अपने अंतिम चरण पर था, इस तरह से आप कह सकते हो यूरोप के अंदर में, ठीक है। इससे पहले वाला जो चैप्टर MHI 02 का आपका जो फर्स्ट चैप्टर है, जहाँ पे हम पुनः जागरण की बात करते हैं, पुनः जागरण के अंदर हमने क्या पढ़ा था कि लोगों के अंदर में दोबारा से जन जागृति कैसे आई, लोग कैसे जागृत हुए दोबारा से, कैसे लोगों की आंख खुली, कैसे लोगों को चेतना मिली कि हाँ ये नहीं ये चीज़ें हैं, ठीक है। तो उसी के बाद यहाँ पे ज्ञानोदय आता है, मतलब दोनों चैप्टर ऑलमोस्ट सिमिलर है, ठीक है, बट बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, आपको अच्छे से पढ़ना चाहिए, अच्छे से टाइम देना चाहिए, अक्सर क्वेश्चन इसके अंदर में बन जाते हैं। दूसरा क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा आता है कल्याणकारी राज्य क्या है और अंग्रेज और जापानी कल्याणकारी राज्यों के बीच में तुलना कीजिए। अब देखो, कल्याणकारी राज्य की जब हम बात करते हैं तो कल्याणकारी राज्य का मतलब क्या होता है कि आप आज के समय में एक ऐसा राज्य के बारे में कल्पना करो, सोचो, जो आपको हर तरह की सुविधा दे, एक जो नागरिक को चाहिए, एक नॉर्मल एक इंसान को चाहिए, हर तरह की सुविधा दे, उसको हम कल्याणकारी राज्य कहते हैं। किस तरह की सुविधा चाहिए होती है? जैसे मान लो मेरे पास हर तरह का अधिकार हो, बोलने का, सोने का, खाने का, पीने का अधिकार हो, उसको हम कल्याणकारी राज्य कहते हैं। जो मेरे भलाई के लिए कार्य कर सके, जो मेरे अधिकारों की रक्षा कर सके, मुझे मेरी सुरक्षा कर सके, उसको हम कल्याणकारी राज्य कहते हैं। किसी भी तरह का जो हित है, मेरे हित के लिए जो मेरे कार्य करे ना, उसको हम कल्याणकारी राज्य के तौर पर काउंट करते हैं कि ये कल्याणकारी राज्य है।
ठीक है, ये कल्याणकारी वाला राज्य वाला जो क्वेश्चन है आपके MHI 02 के अंदर में दो बार रिपीट होता है। एक बार आपके स्टार्टिंग के कुछ चैप्टर में, चैप्टर नंबर 4-5 के अंदर में ही आ जाता है। दूसरा जो आपका आधुनिक राज्य और जन कल्याण वाला चैप्टर है उसके अंदर में भी आपको दिख जाता है। उसके अंदर वाला ही आपको आंसर लिखना है। कल्याणकारी राज्य तो नॉर्मल सिंपल से आप बता सकते हो कि क्या है, जहां पर लोगों के हित के लिए कोई राज्य कार्य करता है ना, जो आम जनता के हित के लिए कार्य करता है उसको हम कल्याणकारी राज्य कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे लेके चलो, भारत के अंदर में मुफ्त राशन बंटता है, ठीक है, राशन व्यवस्था है, हॉस्पिटल के अंदर में इलाज मिलता है फ्री में, शिक्षा मिलती है फ्री में। तो ये क्या कल्याणकारी राज्य का एक आइडियोलॉजी है, ठीक है, कि किस तरह से सभी लोगों को समान अधिकार दिया जा रहा है, सभी लोगों की भलाई के लिए कार्य किया जा रहा है, एक राज्य के द्वारा में ये देखा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे हम अंग्रेजी और जापानीज कल्याणकारी राज्यों की अगर हम तुलना करें तो सबसे पहले हम जापानीज वाले को समझते हैं। और ये कल्याणकारी राज्य की जो अवधारणा थी कब आई थी, 19 से लेकर 20वीं शताब्दी के बीच के अंदर में हमें ये देखी जाती है अवधारणा। और जापानीज़ अगर हम बात करें कि जापानीज़ वालों के अंदर में जापानी जो कल्याणकारी राज्य की तुलना क्या थी, तो वहाँ पे सबसे पहले उन्होंने जब इस जो कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को जब इम्प्लीमेंट किया अपने यहाँ पर, तो सबसे पहले उन्होंने इस चीज़ का ध्यान रखा कि कोई भी चीज़ खैरात में ना बटे। और ये जो खैरात बटे ना बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के समय में दिल्ली के अंदर में क्या है, हमारे जो चीफ मिनिस्टर है मिस्टर केजरीवाल जी, ठीक है, बहुत अच्छे के चीफ मिनिस्टर, उनके जो वर्क है उनको तारीफ तारीफ करने लायक वर्क है, बट कहीं कई जगह पे उन्होंने खैरात वाले कार्य किए हैं, जिसके कारण से क्या होता है कि लोगों की ना जो काम करने की इच्छा शक्ति है वो ख़त्म होती जाती है। अभी देखो तब कर्नाटका में इलेक्शन हुआ, ठीक है, कर्नाटका में इलेक्शन के बाद में वहाँ पे बेरोजगारी भत्ता के तौर पे एक शुरू शुरुआत की गई, जहाँ पे लोगों को पैसे मिलेंगे बेरोजगारी के 3,000 रुपये, 4,000 रुपये, जो भी था एक दिया जाएगा, I don't know what the amount, ठीक है, तो इस तरह से दिया जाएगा। अगर किसी एक व्यक्ति को जो काम करना ही नहीं चाहता, मान लो काम करना ही नहीं चाहता, उसको इस तरह से बेरोजगारी भत्ता मिलेगा तो क्या वो काम आगे करेगा? बहुत सारे लोग ऐसे भारत के अंदर में ऐसे हैं जो नौकरी नहीं करना चाहते, वो बैठकर दारू शराब पीकर चला लेते काम, उनका घर चल जाता है, ठीक है, उनको कोई परवाह नहीं होता। तो उनको अगर 3,000 रुपये मिल रहा है फ्री फंड में, तो वो जो थोड़ा बहुत इधर उधर करते भी होंगे, किसी का इधर से उधर इधर से उधर करते होंगे, तो वो भी नहीं करेंगे, बोलेंगे चल हटा यार, सरकार दे रही है पीने के लिए, क्या कर जरूरत है। तो सेम चीज़ दिल्ली के अंदर में भी हमें देखने के लिए मिलता है, और भी कई सारे स्टेट्स के अंदर में भी होगा, बट मुझे भी दो एग्जाम्पल याद थे, मैंने दोनों आपको बताए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें, तो जापानी जब कल्याणकारी राज्य की कल्पना की गई तो वहाँ पे कल, जो कल्याणकारी राज्य उसको एक्सेप्ट किया गया, इंप्लीमेंट करने की बात की गई, पर उन्होंने एक चीज़ का ध्यान रखा कि लोगों को सेल्फ डिपेंडेंट बनाओ, ना कि खैरात में बांटना शुरू कर दो। सेल्फ डिपेंडेंट मतलब क्या कि लोग इतने काबिल हों या इस तरह के लोग हों जो खुद उसको कमा कर खा सकें। अगर आप रोजगारी बेरोजगारी भत्ता देने की बात करते हो तो इससे अच्छा ये है कि आप उसको स्किल दो, उसको नौकरी दो, उसको इस तरह का बनाओ कि वो बंदा खुद कमा सके और दो चार लोगों को और नौकरी दे सके, इस तरह का बनाओ उसको। अगर आप उसको पैसे फ्री में ही देने लगोगे तो बंदा क्या बोलेगा कि चल हटा, मिल रहा है मुझे क्या करना, ठीक है। तो ये चीज़ें रहती है, बहुत ज़्यादा मैटर करती है। तो यहाँ पर ये इस बात की अवधारणा देखी जाती है, कल्याणकारी राज्य के अंदर में आ जाता है।
खैरात को उन्होंने काटा। अंग्रेजी, अगर हम अंग्रेजी कल्याणकारी राज्य की बात करते हैं तो अंग्रेजी कल्याणकारी के राज्य की जो अवधारणा ना बहुत पुराना माना जाता है, ठीक है। उसके अंदर में मेन रीज़न क्या रहता है कि जब उनके अंदर में आधुनिकता की शुरुआत होती है, ठीक है, औद्योगिकरण की शुरुआत होती है इंग्लैंड के अंदर में जब ये सारी चीज़ें चल रही होती हैं, तो सर्वप्रथम जो आ, मतलब औद्योगिकरण वहीं पर शुरुआत हुआ, विकास की आर्थिक नीति भी वहीं पर बनी, मतलब सबसे ज़्यादा जो विकास विकास करने वाला जो कंट्री था वहीं पर था। और वहाँ की जो फैसिलिटी थी जो आज के समय भी आप देखोगे तो कल्याणकारी राज्य के अंदर में आइडल स्टेट के तौर पर जाना जाता है, ठीक है। रीज़न ये है कि अलग अलग तरह के लोग रहते हैं, अलग अलग तरह के अधिकार हुए हैं लोगों के, और उनकी रक्षा के लिए वो वर्क करता है, ठीक है, जिसके कारण से उसको आइडल स्टेट के तौर पर भी जाना जाता है, ठीक है। तो क्या कल्याणकारी राज्य है वो आपको समझ में आ गया, ठीक है, किस तरह से वर्क करता है वो समझ में आ गया। अंग्रेजी कल्याणकारी राज्य क्या है ये समझ में आया। जापानीज कल्याणकारी राज्य के अंदर में क्या चीज़ें हैं वो समझ में आया। एग्जाम्पल मैंने दो दिया, शायद आप उससे भी रिलेट करके समझ सको कि क्या किस तरह से वर्क करता है जापानीज कल्याणकारी राज्य के अंदर में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है साम्राज्यवाद को समझने और व्याख्यात करने के विभिन्न तरीकों के विश्लेषण कीजिए। अब देखो सबसे पहले साम्राज्यवाद होता क्या है इसको समझो, ठीक है। यहाँ पे ना एक क्वेश्चन भी मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, ठीक है। अगर क्वेश्चन ये है साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद में क्या अंतर है, साम्राज्यवाद क्या होता है और उपनिवेशवाद क्या होता है वो बताइए। अगर देखो एम एच आई जीरो टू के लिए आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप आंसर दे के देखिए, क्योंकि दोनों टॉपिक आपके बुक के अंदर में भी है, ठीक है। देखते हैं कितने लोगों को इसका आंसर पता है। साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद में क्या अंतर है, दोनों का ना जो भी एक एक दो दो लाइन हो आपको पता है वो मुझे कमेंट करके बताइए, देखते हैं कितने लोगों को पता है। अब देखो जब हम साम्राज्यवाद के बारे में बात करते हैं तो हम साम्राज्यवाद का सिंपल सा डेफिनेशन क्या होता है कि जब कोई देश अपनी सीमा के बाहर, ठीक है, एक एक उसकी सीमा है, बाउंड्री है, उसके बाहर में लोगों को आर्थिक और राजनीतिक जीवन पर अपना नियंत्रण स्थापित करना करता है, ठीक है, तो हम उस व्यवहार को साम्राज्यवाद कहते हैं। अब देखो ब्रिटेन जो था वो भारत आया, भारत आने के बाद भारत के लोगों पे अपना आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक तौर पर उस पर अपना अधिकार करता है, उसको विस्थापित करता है, मतलब स्थापित करता है कि किस तरीके से चलना चाहिए, ठीक है, तो उसको हम साम्राज्यवाद कह सकते हैं या नहीं, आप मुझे ये भी कमेंट करके बताओ, ठीक है, क्योंकि भारत को उपनिवेशवाद कहा जाता है ना कि साम्राज्यवाद कहा जाता है। तो उपनिवेशवाद क्या है और यहाँ पे साम्राज्यवाद क्या है? ब्रिटेन जो भारत के अंदर में क्या, क्या हम साम्राज्यवाद का पार्ट है या नहीं है? देखो साम्राज्यवाद का सिंपल सा पार्ट ये कि कोई भी कंट्री अपनी सीमा के बाहर जाकर, ठीक है, जो उसकी बाउंड्री उसके बाहर जाकर दूसरों के भूमि पर जाकर वहां पर उसके राजनीतिक, सांस्कृतिक, आर्थिक चीज़ों पर पूरी तरह से अपना अधिकार करके चलाता है, उसको हम साम्राज्यवाद कहते हैं, ठीक है। उपनिवेशवाद क्या होता है? उपनिवेशवाद के अंदर में सिर्फ आर्थिक दृष्टि से देखते हैं कि आर्थिक दृष्टि मेन पर्पस क्या होता है, अर्निंग होता है, जहां पर वो जाकर उपनिवेश, उसके ऊपर में निवेश करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं। उप मतलब क्या होता है, ऊपर, निवेश मतलब क्या, इन्वेस्टमेंट। आज के समय में इन्वेस्टमेंट शेयर मार्केट में सब करते होगे, आई होप सो, ठीक है, तो इन्वेस्टमेंट वो करता है मेनली आर्थिक दृष्टि से। जब हम किसी को उपनिवेश बनाते हैं जहाँ पे आर्थिक स्वार्थ रहता है तो हम उसे उपनिवेशवाद कहते हैं। ठीक है, साम्राज्यवाद के अंदर में क्या जाता है, जहाँ पे हम अपने सीमा का विस्तार कर रहे हैं कि भाई अब देखो यहाँ पे पहले हमारी राज्य की टेरिटरी ये थी, जहाँ पे हम इसके इधर गए, इधर जाकर यहाँ पे लोगों को करने लगे, रहने लगे, इनके ऊपर अपना अधिकार जमाया। अब हमने क्या किया, इसको बढ़ाकर ऐसे करके ऐसे कर दिया, तो ये साम्राज्यवाद है। आज के समय में साम्राज्यवाद का जो सबसे बड़ा एग्जाम्पल है ना, चीन का देखा जाता है। चीन क्या कर रहा होता है कि चीन का कर रहा है, या फिर रसिया ले लो, रसिया साम्राज्यवाद फैला रहा है, या फिर ये आपका चीन हो गया। चीन क्या कर रहा होता है कि भैया ये वाला ज़मीन मेरा है, इधर भी वाला ज़मीन मेरा है, ये वाला इधर वाला ज़मीन मेरा है, इधर वाला ज़मीन मेरा है, इस तरह से वो भारत के साथ, ठीक है, बाकी अलग अलग जो कंट्री है उन सब के साथ में वो कर रहा होता है। तो ये चीज़ें देखी जाती है। अब साम्राज्यवाद को समझने का और व्याख्यात करने के जो तरीके होते हैं वो तीन तरीके से साम्राज्यवाद को हम पढ़ते हैं। साम्राज्यवाद का सबसे पहला तरीका होता है आर्थिक, ठीक है, आर्थिक तौर पर। आर्थिक तौर पर हम कैसे पढ़ते हैं, जहां पर हम ये मान के चलते हैं कि जो साम्राज्यवाद का बढ़ा, साम्राज्यवाद का जो विकास करने का तरीका है क्या है, मेन आर्थिक सोर्स है, आर्थिक तौर पे ही वो बढ़ रहा है, ठीक है, आर्थिक रीजन है, जिसके अंदर में कई सारे इतिहासकार बोलते हैं, अपनी विचारें रखते हैं, जिसमें हॉब्स हो गए, हार्डलिंग हो गए, रोजा हो गई, लेंजमबर्ग हो गया, लेनिन हो गए, इनके सिद्धांतों को हम इंपॉर्टेंट मानकर इसके बारे में स्टडी करते हैं, जिसके पीछे हम ये मान के चलते हैं कि धन तांत्रिक प्रक्रिया, मतलब धन को एकत्रित इकट्ठा करने वाली प्रक्रिया के कारण से ये इस तरह की जो व्यवस्था को कायम किया जा रहा है। मेनली पूंजीवादी जो संतुष्ट करने के, जो पूंजीवादी व्यवस्था होता है ना, वित्तीय पूंजीवादी व्यवस्था, उनको संतुष्ट करने के लिए, उनको प्रतिबद्धता के लिए इन चीज़ों को आगे बढ़ाया जा रहा होता है। हॉब्स ने अपनी पुस्तक के अंदर में लिखा, साम्राज्यवाद में साम्राज्यवाद को पूंजीवाद का नतीजा माना जाता है। जो साम्राज्यवाद के अंदर में जो साम्राज्यवाद बढ़ रहा है ना, उसको पूंजीवाद के कारण से माना जाता है कि पैसे के कारण से, जो पैसे वाले कैपिटलिज्म वाली जो आइडियोलॉजी है उसके कारण से ये चीज़ें होती है, ये हॉब्स ने माना था, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे देखोगे हॉब्सन, एक हॉब्सन है इतिहासकार, एक हॉब्सन है। हॉब्सन ने क्या बोला था कि साम्राज्यवादी शासन का उद्देश्य सिर्फ एक पक्षीय स्वार्थपूर्ण लाभार्जन होता है, ठीक है, लाभ कमाना होता है, प्रॉफिट कमाना होता है, ये माना था हॉब्सन ने, ठीक है, समझ में आता है। तो पहला जो आइडियोलॉजी होता है इसको पढ़ने का, साम्राज्यवाद को पढ़ने का, आर्थिक व्याख्या होता है। दूसरा जो होता है गैर आर्थिक व्याख्या होता है। गैर आर्थिक व्याख्या मतलब क्या, जहाँ पे गैर इकोनॉमिक्स से रिलेटेड चीज़ें नहीं होती हैं। तो इसके अंदर में जो इतिहासकार आते हैं, इसके अंदर में कौन कौन से आते हैं, तो सुपीटर आते हैं, फिल्डरसन हाउस आते हैं, फील्ड हाउस आते हैं, सुपीटरसन, सुपीटर, सुपीटर, फील्डर, फील्ड हाउस, फील्डर हाउस और ग्लासक, गालागर, सॉरी सॉरी यहाँ पे जो आपके चार इतिहासकार आते हैं, जो राजनीतिक जो मतलब विचारक आते हैं, चार विचारक आते हैं जिनके बारे में हम पढ़ते हैं गैर आर्थिक व्याख्या के अंदर में। सबसे पहले आते हैं सु, सुमी पीटर, सुमी पीटर, फील्डर हाउस, गालाघर और रॉबिन्स। ये चार नाम रहते हैं, चारों को आप याद कर लेना। जिनका पहला नाम है सुमी पीटर, सुमी पीटर, फील्डर हाउस, गालाघर और रॉबिन्स, ये चारों आते हैं। तो सुमी पीटर का क्या मानना होता है कि साम्राज्य और सम, एक साम्राज्यवाद और सामाजिक वर्ग, ठीक है, इनका एक बुक लिखा था उन्होंने जिसके अंदर में इन्होंने ये बताया कि साम्राज्य और पूंजीवाद का जो एक दूसरे से ना भिन्न रूप में देखा जाता है, ठीक है, दोनों अलग अलग अपोजिट रूप में देखा जाता है, पर इनके अनुसार ये माना था कि साम्राज्यवाद एक बहुत पुरानी व्यवस्था है, बहुत पुरानी प्रक्रिया है, पूंजीवाद से पहले से ही चलती हुई आ रही है, ठीक है, और इसकी जो आधुनिकता शक्ति है ना वो मतलब जो इस मतलब किस प्रकार से फैलाव कर रही है, किस प्रकार से विकास कर रही है, इसमें पूंजीवाद के भिन्न आधुनिक नव परिवर्तनशील कल्याणकारी उत्पादनकारी प्रक्रिया से गुजरता है और उसको फलने फूलने के लिए क्षेत्र पर नियंत्रण अधिकार करने की आवश्यकता नहीं होती है। मतलब ये मान के चलता है कि अगर मान लो आप गैर आर्थिक व्याख्या की बात करते हो तो यहाँ पे ये नहीं है कि आपको इकोनॉमिक के कारण से, पैसे के कारण से ही आप उसको हर बार कंट्रोल करोगे, ये ऐसा रीज़न नहीं रहता है। जैसे देखोगे तो बहुत बार क्या होता है कि जो राज्य को बनाया जाता है, जो साम्राज्यवाद जहाँ पे स्थापित किया जाता है, तो हर बार इकोनॉमिक पर्पज़ नहीं रहता कि इकोनॉमिक पर्पज़ के कारण से इसको हम अपना कंट्रोल करें। कुछ क्या होता है राजनीतिक पर्पज़ भी होता है कि अगर मैं यहाँ पर कंट्रोल करूँगा तो दूसरा जो दुश्मन देश है उसके ऊपर हम नज़र रख पाएंगे, उसके ऊपर हम कंट्रोल कर पाएंगे, तो ये भी चीज़ें देखी जाती है। वहीं पर आप गालाघर या रॉबिन्स की बात करोगे तो उन्होंने एक बुक लिखी अफ्रीका एंड द विक्टोरियस करके इन्होंने बुक लिखी, जिसके अंदर वो बताते हैं कि आधुनिक साम्राज्यवाद का आम व्याख्या पर दो अवध, दो धाराओं में सवाल किए जाते हैं, सवाल उठाए जाते हैं, जिसमें पहला ये रहता है कि 1870 और 1870 से पहले कि जो दशक में साम्राज्यवाद में किसी प्रकार का जो अंतर था उससे इनकार नहीं किया जा सकता, और दूसरा ये रहता है कि अनौपचारिक और औपचारिक दोनों साम्राज्यवाद में लोगों का समान महत्व दिया है, ठीक है, मतलब दोनों का जो स्थिति सेम ही रहती है। कई बार कहते हैं कि ये भाई ये रीज़न नहीं है, वो रीज़न नहीं है, पर दोनों कंडीशंस के अंदर में साम्राज्यवाद अपना एक्सटेंड करता है, अपने आप को विस्तार करता है, अपने राज्य की सीमा का विस्तार करता है, ये समझ में आता है, ठीक है, समझ में आता है। चौथे क्वेश्चन के और बढ़ते, चौथा क्वेश्चन कहता है विऔपनिवेशीकरण से आप क्या समझते हैं, विऔपनिवेशीकरण के बारे में विभिन्न विचारों की चर्चा कीजिए। अब देखो व्याख्या कीजिए, विऔपनिवेशीकरण होता क्या है, सबसे पहले तो ये समझो। औपनिवेशीकरण मतलब क्या, जब हम किसी पर अपना अधिकार जमाते हैं, अपना अधिकार करते हैं, उपनिवेश, उप मतलब क्या, उसके ऊपर निवेश मतलब उसका इन्वेस्टमेंट करना, जब हम किसी के ऊपर अपना अधिकार जमाते हैं। विऔपनिवेशीकरण उसका उल्टा एकदम हो जाएगा, जब हम उसको हटाते हैं वहां से तो हम उसको विऔपनिवेशीकरण कहते हैं। कहा, कहा जाता है कि नए नए जो स्वतंत्र राज्य, ठीक है, उनका विशाल पटल पर उदय होना वे औपनिवेशीकरण का एक उदाहरण माना जाता है। देखो जब भारत का भारत ने जब ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत से भगाया, जब भारत छोड़ो आंदोलन हुआ, यहाँ पे भारत को जब आज़ादी मिली, तो जो पूरी प्रक्रिया थी ना आज़ादी मिलने की, उसको हम विऔपनिवेशीकरण की प्रक्रिया मानते हैं। जब अंग्रेज यहाँ से गए, क्योंकि भारत उपनिवेश था ना उनका, उपनिवेशीकरण के अंदर में भारत आता था, तो जब वो अंग्रेज यहाँ से गए तो उसको विऔपनिवेशीकरण के अंदर में हम उसको काउंट करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। विऔपनिवेशीकरण को हम स्टडी करने के लिए चार तरीके से करते हैं, तीन तरीके से करते हैं सॉरी।
पहला आता है राष्ट्रीय दृष्टिकोण, राष्ट्रवादी दृष्टिकोण, राष्ट्रीय दृष्टिकोण, जिसके अंदर में हम ये मानकर चलते हैं, जो राष्ट्रवादी जो लोग थे, इतिहासकार थे, वो ये बोलते हैं अपने आप को कि भाई ये औपनिवेशिक सत्ता के अंतर्गत उपनिवेश के लोगों का प्रतिरोध की वजह से हुआ, मतलब जो राष्ट्रवादी लोग थे उनके कारण से इस तरह की स्थिति बनी जिसके कारण से चले गए, ठीक है, ये अपने आप को दिखाते हैं। दूसरा रहता है अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ में दृष्टिकोण, मतलब अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ में क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किस प्रकार की स्थिति रही होगी, क्या चीज़ें चल रही होंगी, कौन सा युद्ध जैसा स्थिति रहा होगा, क्या प्रॉब्लम रही होंगी, जिसके कारण से भी औपनिवेशीकरण का मतलब जो वापस जाने की प्रक्रिया थी अंग्रेजों का, हमें छोड़ने की प्रक्रिया थी, भारत को आज़ाद करने की प्रक्रिया थी, वो रही होगी। तो दूसरा रहता है अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ में दृष्टिकोण, ठीक है, समझ में आता है। तीसरे की अगर हम बात करते हैं तो साम्राज्यवाद की मजबूरी या दृष्टिकोण। जो साम्राज्यवाद था, जो क्षेत्र का विस्तार किया जा रहा था, क्या पता वहां पर किसी तरह की प्रॉब्लम आ रही होगी, क्या पता वो दूसरे को मैनेज नहीं कर पा रहे होंगे, क्योंकि बहुत ईजी रहता है सोचने में कि यहाँ पे जाकर मैनेज करना है, बट किसी और कंट्री में सोचने वाली बात है। आज के समय में आपको बोल दिया जाए जितने अंग्रेज आए हुए थे, जितने अंग्रेज थे, ठीक है, सौ, दो सौ, पाँच सौ, उससे ज़्यादा नहीं थे, ठीक है। जब भारत के अंदर में ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, वो दूसरे देश से आए, ठीक है, इतने दूर से आने के बाद ना वो हिंदी जानते थे, वो इंग्लिश जानते थे, हम हिंदी जानते थे, दोनों एक दूसरे को जानने वाले नहीं, पर फिर भी भारत के अंदर में आकर भारत के अंदर में वो अपनी कंपनी स्टैब्लिश की। कंपनी स्टैब्लिश करते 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 एक समय के बाद में उन्होंने पूरे भारत पर रूल कर लिया। आपको उतनी सेना दे दी जाए और बोले कि जाओ आप किसी देश में जाकर इस तरह से कर लो, अमेरिका चले जाओ, ठीक है, आप एक गाँव पर कब्जा नहीं कर सकते, ठीक है, आप मैं आप क्या मैं भी नहीं कर सकता, ठीक है, सिंपल सी बात है। बट उन्होंने पूरे भारत के ऊपर में अपना रूल किया। भारत छोड़ो, और भी जो आसपास के जो क्षेत्र थे उन पर भी रूल किया, पूरे वर्ल्ड पे उन्होंने ऑलमोस्ट मान लो रूल किया। तो किस प्रकार से प्रक्रिया रही होगी, और बहुत टफ काम होता है, बहुत टफ उस टाइम के मैनेज करना। जैसे विद्रोह जो होने लगते हैं, मार पीटी, जो भी लड़ाई झगड़े विद्रोह होते हैं, ठीक है, जो बगावत करते हैं लोग, उसको किस तरह से हैंडल करते हैं, वो सारी चीज़ें भी वहाँ पे देखी जाती है, ठीक है। तो ये व्यू औपनिवेशीकरण के अंदर में तीन तरह से हम पढ़ते हैं। पहला रहता है कि राष्ट्रवादी दृष्टिकोण, दूसरा आता है अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ में दृष्टिकोण, तीसरा आता है साम्राज्यवाद की मजबूरी दृष्टिकोण। इन तीन तरीके से हम वे औपनिवेशीकरण को समझते हैं, ठीक है, समझ में आता है। इन तीन तरीकों से, इन तीन विचारों के तरीकों से हम विऔपनिवेशीकरण को समझ पाते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो आता है हमारा question number six, six question number के अंदर में हम बात करते हैं कि बीसवीं शताब्दी में और उसके पूर्वार्ध में जो विश्व की जो महाशक्तियां थी उसके बीच में अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा, ठीक है, प्रतिद्वंद्विता जो थी, मतलब कंपटीशन जैसी जो स्थिति बनी थी वो क्या थी। अब देखो, जब हम बीसवीं शताब्दी की बात करते हैं तो बीसवीं शताब्दी के अंदर में पूरी स्थिति क्या बनकर आ रही होती है कि किस प्रकार से सोवियत संघ, ठीक है, बीसवीं शताब्दी मतलब क्या, सोवियत संघ का किस प्रकार से विघटन हुआ। अब सोवियत संघ क्या था, यूएसएसआर, यूएसएसआर, ठीक है, सोवियत संघ जिसे हम बोलते हैं, सोवियत संघ का विघटन हुआ। सोवियत संघ का विघटन कैसे हुआ, तो बर्लिन की दीवार गिरते, जर्मनी के अंदर में जो बर्लिन की दीवार खड़ी की गई थी उसके गिरते ही सोवियत संघ का विघटन माना गया। सोवियत संघ के अंदर में मतलब जो व्यवस्था थी वो चरमरा गई और अलग अलग टुकड़ों में बढ़ती चली गई, जिसके बाद जो उसका मेन जो उत्तराधिकारी निकल कर आता है वो रसिया निकल कर आता है, रूस निकल कर आता है, जिसे हम रसिया बोलते हैं।
ठीक है, इसके बाद में जैसे विघटन हुआ तो एक ही पावर निकल कर आता है जिसको हम कहते हैं यूएसए, अमेरिका। ठीक है, सोवियत संघ का विघटन के बाद अमेरिका सबसे बड़ा मेन पावर बनकर आता है। ठीक है, सबके सामने, पूरे विश्व के सामने एक, एक अकेला पावर बन के आता है। विघटन के साथ ही में क्या होता है, शीत युद्ध जैसी जो स्थिति होती है वो खत्म हो जाती है। विघटन के बाद में ये भी देखा गया कि पूरे विश्व के अंदर में, मतलब विघटन के दौरान में ये भी देखा गया कि विश्व के अंदर में तीन पावर के सोर्स बनते चले गए, तीन केंद्र बनते चले गए, तीन गुट बनते चले गए। पहला गुट था जिसमें हम अमेरिका या सोवियत संघ की अमेरिका की बात करते हैं मान लो, दूसरे गुट के अंदर में हम सोवियत संघ की बात करते थे, और तीसरे गुट के अंदर में गुट निरपेक्ष आंदोलन के जो सदस्य थे, जो नए नए देश आज़ाद हुए थे, उनकी बात करते हैं। तो तीन गुटों गुटों में पूरा विश्व बट चुका था। ठीक है, किन तीन गुटों में बटा, पर तीन गुटों में से मेनली दो गुटों की ही हम बात करते हैं कि किस प्रकार से स्थिति रही, किस प्रकार से युद्ध जैसी स्थिति दोनों के बीच में बन रही थी, किस प्रकार अपने आप को महाशक्ति बनाने के लिए वो सब कुछ किया जा रहा था, इसके बारे में हम स्टडी करते हैं। तो किस प्रकार से ना जो पूरा कॉन्फ्लिक्ट चलता है बीसवीं शताब्दी के अंदर में, क्या क्या चीज़ें हुई, कौन कौन सी घटना घटित हुई, उसके बारे में यहाँ पे सारे टॉपिक्स रहते हैं। ठीक है, आपको सिर्फ ये बताना है कि किस प्रकार से स्थिति रही थी, क्या शीत युद्ध चला, शीत युद्ध के बाद में क्या हुआ, किस प्रकार से सोवियत संघ दोबारा उभर के निकला, उभर के निकलने के बाद जैसे रूस को पूरा उत्तराधिकारी मिला तो वो उभरने का क्या रीज़न था, किस प्रकार से रसिया टूटा, ठीक है, जर्मनी के अंदर में क्या स्थिति बनी, क्योंकि जर्मनी को दो टुकड़े में बांट दिया गया था बर्लिन की दीवार खड़ी करते ही, और जब बर्लिन की दीवार को गिराया गया तो क्या स्थिति रही जर्मनी के अंदर में, पूरे वर्ल्ड के अंदर में इसका इंपैक्ट क्या पड़ा, ये सारी चीजें आपको बताना होता है। ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा आता है जनसंख्या की और सामाजिक आर्थिक परिवर्तन के बीच में संबंध का विश्लेषण। अब देखो जनसंख्या की होता क्या है। अब जनसंख्या क्या का, आज के समय में जनसंख्या बढ़ रही है, सबको पता है भैया कि जनसंख्या बढ़ रही है, बहुत तेजी से बढ़ रही है। तो उसका सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन के बीच में संबंध का विश्लेषण क्या है। अब देखो जनसंख्या बढ़ तो रही है, समझ में आता है, पर उसका जो मृत्यु दर है ना, कई बार क्या होता है मृत्यु दर बहुत अधिक होता है। अभी जैसे कोरोना आया, पूरे विश्व के अंदर में इसका इंपैक्ट दिखा और बहुत बड़ी मात्रा में जो डेली लाइफ में जैसे डेली रोग कुछ ना कुछ लोग मरते हैं, कुछ ना कुछ लोग जन्म लेते हैं, ठीक है, तो रेशियो चल रहा होता है कि कुछ ने जन्म लिया कुछ ने मर गए। पर कोरोना के टाइम पे ये देखा गया कि जो मरने का रेशियो बहुत ज़्यादा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा लोग मरे कोरोना के टाइम पे, ठीक है। तो इसके कारण से क्या हुआ, उनके बीच में जो ना गैप जो बन जाता है ना, किस तरह का जनसंख्या परिवर्तन होता है वो उसके बारे में हम स्टडी करते हैं। तो सामाजिक आर्थिक तौर पे इसका इंपैक्ट क्या पड़ रहा है उसके बारे में स्टडी करते हैं। अगर जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो गवर्नमेंट ने मान लो कोई पॉलिसीज लेकर आई है कि इसमें इतने इतने लोगों को हम ये फायदा पहुंचाएंगे, जनसंख्या बढ़ गया तो गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है वो कोलैप्स कर जाएगी, गवर्नमेंट की जो चीज़ें हैं जिसने स्टैब्लिश किया गवर्नमेंट ने कैसे ऐसे करके ये रूल रेगुलेशन चलेगा वो सारा कोलैप्स कर जाएगा। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। साथ साथ में अगर हम देखें कि अगर सामाजिक आधार पर उसका क्या असर पड़ेगा, तो सामाजिक आधार पर भी जो एक व्यवस्था कायम की जाती है, जो व्यवस्था लागू की जाती है लोगों के अंदर में, वो भी वहाँ पे इम्पैक्ट पड़ेगा। तो इसका रीज़न कई सारे होते हैं, बीमारी के कारण से, कई बार युद्ध के कारण से जनसंख्या के अंदर में परिवर्तन आता है, या फिर मान लो जो स्थिति है वो बहुत अच्छी बन रही है, चीज़ें बन रही है, तो उसके कारण से भी उनके जनसंख्या के अंदर में परिवर्तन आता है, ठीक है, समझ में आता है। तो ये वाला टॉपिक भी एवरेज है, ठीक है, बट पढ़ना चाहिए आपको, एक बार ध्यान देना चाहिए इस टॉपिक के ऊपर में भी कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं। इवन MHI 01 के अंदर में भी ये वाला टॉपिक था, MHI 06 के अंदर में भी।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यूरोप में विकासवाद, विकसित उपभोक्तावादी आंदोलन की विवेचना कीजिए। अब देखो, जब हम उपभोक्तावादी आंदोलन के बारे में बात करते हैं कि उपभोक्तावादी आंदोलन था किस प्रकार का, तो मेनली मान के चलते हैं हम इसके अंदर में क्या क्या चीज़ें आते हैं, तो औद्योगिक पूंजीवादी, औद्योगिक पूंजीवाद दृष्टिकोण, मार्क्सवादी समाजवादी दृष्टिकोण, जन संस्कृति दृष्टिकोण और भौतिक सांस्कृतिक और भौतिक राजनीतिक दृष्टिकोण को अपनाया जा सकता है। मतलब उपभोक्तावादी दृष्टिकोण के अंदर में इन सभी दृष्टिकोण को हम काउंट करते हैं, लेके चलते हैं कि हाँ इन्होंने भी इसका मत ये था। उपभोक्तावाद शब्द का जो अर्थ होता है कि लोगों द्वारा अपनी आवश्यकताओं की वस्तुओं का उत्पादन प्राप्त करने हेतु प्रयासत, मतलब कोशिश करना, कोशिश करने की प्रवृत्ति को दर्शाता है। मतलब कि जो भी हमें चाहिए वो मिल रहा है। अभी मैं बहुत टाइम से सोच रहा हूँ कि मुझे एक फ़ोन लेना है, फ़ोन लेना है, फ़ोन लेना है। जब वो क्या है, अब मेरी जो ये चीज़ें है ना कि डेस्परेटी कि हाँ मुझे चाहिए चाहिए चाहिए, वो मेरी उपभोक्तावादी सोच को दिखाता है। आपकी इस वीडियो को बनाने से पहले मैं दस मिनट पहले मैं फ़ोन ही ढूंढ रहा था कि कौन सा फ़ोन मैं ले सकता हूँ। फिर मुझे लगा नहीं टाइम जा रहा है, बहुत ज़्यादा बीतता रहा है, कल आपका एग्जाम होगा एम एच आई जीरो टू का और सात बज के आठ बज के सत्रह मिनट अभी हो चुका है। तो उस समय मैंने सोचा कि टाइम बीत जाएगा ज़्यादा, फिर जॉब के लिए निकलो, ये करो वो करो। फिर मैंने सोचा छोड़ो पहले इसको करते हैं, बाद में वो कर लेंगे, फ़ोन तो ज़िंदगी भर लेना है। तो वो चीज़ें, तो जो इस तरह की मानसिकता होती है ना, वो उपभोक्तावादी सोच को दिखाती है। तो उपभोक्तावादी जब हम सोच की बात करते हैं, यूरोप में किस तरह से विकसित हुआ, जब आधुनिकता आता है, औद्योगिकरण की हम बात करते हैं, तो नई नई तकनीक की भी बात करते हैं, तो उसके साथ में क्या होता है, उपभोक्तावादी सोच ना बढ़ती चली जाती है, उपभोक्तावादी आंदोलन बढ़ता चला जाता है। कहते हैं कि औद्योगिक पूंजीवाद के अंतर्गत उपभोक्तावाद को औद्योगिकरण के विस्तार के साथ जोड़कर देखा गया। जैसे जैसे औद्योगिकरण विस्तार किया, नई नई तकनीक आए, उसके कारण से ही उपभोक्तावादी बढ़ता चला गया। आज के समय में आप फ़ोन देखते हो हर एक व्यक्ति के पास में, ठीक है, चाहे वो लेबर हो, चाहे मजदूर हो, चाहे वो जज हो, चाहे वकील हो, चाहे जो भी, मतलब एक बड़ा तबका ले लो या छोटा तबका ले लो, वाइट कॉलर वाला जॉब करने वाला या ब्लैक कॉलर जो ऐसी गंदा कॉलर पहन के जॉब कर रहा है, सबके पास फ़ोन है। एक कॉमन चीज़ हो गई। बट आज से अगर आप दस साल पंद्रह साल पहले जाते हो तो वो बहुत कॉमन चीज़ नहीं थी, ठीक है। मतलब वो गैर किसी के पास अगर दिख जाता था ना फ़ोन, बड़ा फ़ोन लेके घूम रहा है, तो हम उसको मानते थे भैया ये पैसा वाला बंदा है, ऐसे तो हो ही नहीं सकता। आज के समय में क्या है कि हर एक व्यक्ति वो एप्पल से नीचे का सोचता ही नहीं है कि एप्पल लेना है, उसका ड्रीम ही होता है कि यार अगर फ़ोन ले रहा हूँ ना तो एप्पल तो लूँ ही लूँ, ठीक है, भले उसको चलाने आए ना आए, बात अलग अलग है, पर वो सोचता ज़रूर है। तो इस तरह की चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। तो किस तरह से आधुनिकरण ने, औद्योगिकरण ने उपभोक्तावाद को बढ़ाया, उपभोक्तावाद के अंदर में इंप्रूवमेंट लाया, वो सारी चीज़ें यहाँ पे हम काउंट करके चलते हैं। इसके बारे में हम बात करते हैं। बाजार की स्थिति क्या बनी, बाजार के अंदर में आर्थिक स्थिति क्या रही, बड़े पैमाने पे किस तरह से खरीदा गया, बेचा गया और उसके कारण से इंपैक्ट क्या पड़ता है इकोनॉमी के ऊपर में, यूरोप के अंदर में क्या स्थिति बनी, ये सारे टॉपिक्स के अंदर में आते हैं। और ये सारे टॉपिक्स को आप जैसे आंसर दोगे सारा आंसर आपका बन जाता है, कंप्लीट हो जाता है।
क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर चलते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, कुछ यहाँ पे छोड़ूंगा भी मैं। पहली साम्राज्यवादी क्रांति रूस में ही क्यों हुई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप सही तरीके से इसको पढ़ते हो, ठीक है, अगर मान लो आप एमए के स्टूडेंट हो, ठीक है, मेनली एमए के स्टूडेंट हो, बीए आपने पढ़ रखा है, तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर तो खुद देना चाहिए, क्योंकि एमए मतलब क्या होता है, मास्टर ऑफ आर्ट्स। आप मास्टर बन चुके हो, आप किसी भी टॉपिक के ऊपर में आप उसका तर्क वितर्क सोच सकते हो कि क्या कैसे इंपैक्ट रहता है, ठीक है, अगर ये नहीं होगा तो ये होगा, ये नहीं होगा तो ये होगा, ऐसा करके आप सोच सकते हो। तो सबसे पहली क्रांति, समाजवादी जो क्रांति थी, वो रूस में ही क्यों हुई? भाई भारत में हो जाती, ठीक है, पाकिस्तान में हो जाता, पाकिस्तान भी बन चुका था उन्नीस सौ सैंतालीस में, पर रूस की क्रांति तो उससे पहले हुई, कोई दिक्कत नहीं है। अमेरिका में हो जाता, अमेरिका में सबसे ज़्यादा समाजवादी वो पूंजीवादी व्यवस्था थी। अब देखो रूस में जो समाजवादी क्रांति हुई उसका मेन कारण क्या था कि उनकी जो राजनीतिक, सांस्कृतिक और सामाजिक स्थिति थी वो सबसे बड़ा कारण मानी जाती है। वहाँ पे जो शासक चल रहा था, वहाँ पे जो उसका शासक था, जो रूलर था, उसका नाम था जार, ठीक है, जार, जार वो वाला नहीं जिसमें अचार रखते उस वाले जार की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, शासक का नाम ही था जार। जार की जो नीतियां थी वो बहुत क्रूर नीतियां थी, ठीक है, बहुत क्रूर शासक था और अपना आधिपत्य पूरा जमाना चाहता था, अपने कंट्रोल में सब चीज़ें रखना चाहता था, ठीक है, जिसके बाद से जो लोगों के अंदर में असंतोष की भावना फैलती जा रही थी, धीरे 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 फैलती जा रही थी। वहीं पर एक साइड में दूसरी तरफ में पूंजीवाद जो व्यवस्था था, जो पूंजीवाद की जो विचारधारा था, वो अपने चरम पे था, एकदम पूरे हाई लेवल पे, पूरे विश्व में फैलने की कोशिश कर रहा था, ठीक है। तो जो जार का जो व्यवस्था था, जो जो जार की जो सोच थी, जो जार की नीतियाँ थी, वो लोगों के ऊपर में बहुत ज़्यादा हावी हो रही थी, ठीक है। लोग उससे मतलब बेचैन थे, एक तरह से मान लो उसे पीछे छोड़ाने की कोशिश कर रहे थे। तो जो जार का शासक था ना, जार शाही जो शासन व्यवस्था था, उसके कारण से भी यहाँ पे सामंतवाद समाजवादी क्रांति रूस के अंदर में होती है, पहला रीजन। दूसरा रीजन क्या होता है कि लेनिन जो वहाँ पे उसके बाद में जो क्रांति के मेन चेहरा रहता है, वो उभर के आते हैं, जो उसकी विचारधाराएं थी लोगों को समझ में आती है, लोग उसकी विचारधारा से इंप्रेस होते हैं कि हाँ नहीं इस तरह से नहीं इस तरह से चीज़ें चलनी चाहिए, जिसके कारण से भी रूस के अंदर में पहली समाजवादी क्रांति होती है। रूस की जो समाजवादी क्रांति उसको कई नामों से जानते हैं। चलिए कमेंट करके बताइए कितने नाम आपको पता है। अगर समाजवादी क्रांति ना कहकर हम कौन क्या-क्या चीज़ें कह सकते हैं रूस की क्रांति को, आप बताइए, देखते हैं कितने लोगों को इसका आंसर पता है। पहला चीज़ भाई जार का शासक, दूसरा लेनिन की जो विचारधारा थी वो बहुत इंप्रेसिव लगी लोगों को, जिसके कारण से भी चीज़ें हुई। तीसरी चीज़ यहाँ पे अगर आप देखोगे तो रूस की जो बुद्धिजीवी जो लोग थे वो बहुत ज़्यादा समझदार होते चले गए कि यार नहीं ऐसी नहीं ऐसी व्यवस्था चाहिए। किसानों को अपना अधिकार समझ में आ रहा था, जो किसान मजदूर थे जो पूरे जार शाही से सा, के लिए लड़ रहे थे, उनको अपना अधिकार समझ में आया कि नहीं हमें तो ये नहीं ये करना है।
ठीक है, जो सामाजिक जनतंत्र विकास की जो नेतृत्व था उसको वहाँ पे देखा गया कि किस तरीके से वो बढ़ सकता है। ठीक है, उस समय की जो स्थिति थी उसको काउंट किया गया, जिसके बाद में रूस के अंदर में 1914 में पहली समाजवादी क्रांति के तौर पे हुआ और वहाँ से सोवियत संघ का जो मतलब जार निकोलस का शासन का अंत होता है और वहाँ पे लेनिन की व्यवस्था की शुरुआत होती है, जिसे हम लेनिन की व्यवस्था बोलते हैं, लेनिन की विचारधारा बोलते हैं, वहाँ से उसकी शुरुआत होती है और वहाँ से समाजवादी व्यवस्था या समाजवादी क्रांति या फिर साम्यवादी क्रांति की शुरुआत मानी जाती है और पूरे विश्व के अंदर एक नई विचारधारा स्टैब्लिश की जाती है। ठीक है, समझ में आता है। क्वेश्चन नंबर 10, गुटनिरपेक्ष आंदोलन पर टिप्पणी लिखिए। गुटनिरपेक्ष आंदोलन है क्या? ये वाला क्वेश्चन मैं ड्रॉप करूंगा आपके लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ट्वेल्थ के अंदर में आपने बहुत अच्छे से पॉलिटिकल साइंस के अंदर में पढ़ा होगा, अगर ये भी नहीं पढ़ रखा तो बहुत चिंता का विषय है, आपको सोचने की जरूरत है। ट्वेल्थ के अंदर में आपने गुटनिरपेक्ष आंदोलन पढ़ा था, बट थोड़ा सा नॉर्मली बताऊं, जब विश्व के अंदर में उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हुआ, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद विश्व पता टोटल दो गुटों में बटा हुआ था। ठीक है, दो गुट में बटा हुआ था, एक गुट था यूएसए का और दूसरा गुट था यूएसएसआर का। अब भारत के सामने दो रास्ते थे, या फिर इसमें जाए चाहे इसमें जाए। अब युद्ध जैसी स्थिति भी थी, शीत युद्ध जैसा दौर भी चल रहा था उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर में। तो अगर भारत सोचता था कि अगर मैं यूएसए के साथ जाऊं तो कहीं यूएसएसआर युद्ध में जीत ना जाए, फिर मैं गुलाम बन जाऊंगा, कहीं मैं यूएसएसआर के साथ जाऊं कहीं अमेरिका ना जीत जाए, तो इस तरह की स्थिति बनी हुई थी। और सिर्फ ये भारत के अंदर में नहीं, भारत के साथ साथ में जो भी देश उस टाइम पीरियड में आज़ाद हुए थे, ठीक है, जो उपनिवेश के चुंगल से छूटे थे, उस सबके मन में यही कंडीशन चल रहा था। जिसके बाद उन्होंने पांच देश, जो मेन पांच देश थे, जिसमें प्रमुख तौर पे भारत का भी नाम आता है, बाकी चार का नाम आप बताइए क्या है। गुट निरपेक्ष नाम जिसको हम कहते हैं नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, ठीक है, उसकी शुरुआत करते हैं, नाम की शुरुआत करते हैं, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की शुरुआत करते हैं, गुट निरपेक्ष आंदोलन का एक ग्रुप बनाते हैं। इनका मेन मोटिव क्या था कि हम तटस्थता की नीति अपनाएंगे, किसी की तरफ हाँ ना कुछ नहीं बोलेंगे, भैया जो युद्ध कर रहे हैं ठीक है सब है, हम न्यूट्रल होकर जवाब देंगे, न्यूट्रल रख के रहेंगे। ठीक है, ये हमने नीति बनाई, हमारी विदेश नीति के अंदर में पहला रूल था। दूसरा यहाँ पे ये देखा गया कि हम क्या करेंगे, शांति के पक्षधर रहेंगे, हमेशा शांति की बात करेंगे, युद्ध के खिलाफ जाएंगे, विश्व के अंदर में कल्याण हो, लोगों की भलाई हो, इसके बारे में बात करें। तो इसका कुछ ये मतलब मोटिव था, इसके बारे में मैंने आपको बताया। ठीक है, हमारे जो जवाहरलाल नेहरू थे, ये इनकी आइडियोलॉजी थी गुटनिरपेक्ष आंदोलन का, जिसको आज भी अप्रिशिएट किया जाता है। कई सारे विदेशी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर में गुटनिरपेक्ष आंदोलन को पढ़ा जाता है, भारत के अंदर में भी हम स्टडी करते हैं। अगर आपको नहीं पता तो थोड़ा सा सोचने का विषय है, आप एमए के अंदर में हो और आप आई होप्स आपको पता होगा। और इस पूरे वीडियो के अंदर मैंने 3 से 4 क्वेश्चन पुटअप किए हैं और उम्मीद है अगर आपको वीडियो समझ में आ रही है, अगर आप वीडियो लास्ट तक देख रहे हो तो आप उन क्वेश्चंस का भी आंसर दोगे। ठीक है, क्वेश्चंस का आंसर देने से ये भी लगता है, जब मैं देख रहा था उन क्वेश्चंस के आंसर जब आप कमेंट कर रहे हो तो मुझे लग रहा था हाँ चलो यार किसी स्टूडेंट ने ट्राई तो किया। ठीक है, 10 बच्चे देख रहे हैं, 10 में से अगर 2 बच्चों ने भी अगर उसमें आंसर दिया ना तो एक मोटिवेशन मिलता है मुझे भी कि हाँ चलो यार ठीक था, ट्राई तो किया बंदे ने कम से कम। तो आप भी ट्राई करके देखिए, क्या पता आपको आंसर पता हो, नहीं पता हो गूगल कीजिए, कम से कम आपको पता तो चले कि ये आंसर है इसका। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. आप सभी को आपके एग्जाम के लिए all the best, bye bye, take care, all the best.